हेलो एवरीवन आज हम असाइमेंट वक्षीट एट करेंगे थर्ड नवेंबर की शोशल साइंस की क्लास नाइड है यह डिरेक्टरेट ओफ एजुकेशन जी एन सिटी अफ देली के द्वारा दी गई वक्षीट असाइमेंट है आज हम एक पैसेज पढ़ेंगे दे लाइफ ओफ रिवोल्यूशनरी वूमें एक लाइफ एक रिवोल्यूशनरी वूमें की जिसने बहुत बड़ी लड़ाईया की वूमें को फ्री करने के लिए उनका नाम के ओलंपीडी गोजेज उनका बर्श 1748 में हुआ और वो 1793 में उनको एक्सीक्यूट यानि उन्हें फासी पर लड़का दिया गया ओलंपीडी गोजेज वूमें इन्होंने बहुत सारे संघर्ष किये वूमें को सारे उनकी राइट्स देने के लिए इन्होंने बहुत सारी लड़ाई की प्रोटेस्ट किया बहुत से विरोध किये अगेंश दा कॉस्टिटिशन एंड डिकलरेशन ऑफ राइट्स अफ मैन और सिटीजन एस दे एक्सलूड़ेड वूमें फ्रॉम बैसिक राइट्स क्योंकि जो वूमें थी उनको एक यूमन बीं की तरह कुछ राइट्स नहीं दिये जाते थे जो कि मैन और सिटीजन को दिये जाते थे शो इन सेवंटीन नैंटीवन उन्होंने क्या किया उन्होंने डिकलरेशन ऑफ दा वूमें एंड सिटीजन लिखा एन विश्षी एड्रेस तो दा कुइन जिसको उन्होंने 1993 और उन्होंने जैकोविन क्लोविन से भी लडाई की क्योंकि वो जो थे वो बहुत ही गंदे लोग थे वो वूमें उन्होंने क्या किया उन्होंने ट्राइड किया ट्राइड मितलब क्या होता है ट्राइड मितलब हमारा होता है कि उन्होंने विरोध किया नेशनल असेंबली से भी उन्होंने नेशनल असेंबली से भी कहीं सारी लडाई लड़ी सबसे लडाईया लड़ी उन्होंने और फिर उसके बाद क्या हुआ उसके बाद उनको जो थी उन पे कुछ चार्ज की तो हम इतना सही सोर्स पड़ेंगे अब कोश्चिन ओलंपीडी गोजिस वस वन अफ दे मोस्ट इंपोर्टन अफ दे पॉलिटी कालेक्टिव वुमेन कहा की थी तो फ्रेंच्च डिवोलूशन है तो फ्रेंच्च ही अफकॉस तो फ्रांस अगला उन्होंने किसके विरोध लड़ा तो उन्होंने विरोध किया था B Declaration of Right of Man and Citizen इन विच येर कॉन से साल में उन्होंने Declaration of Right of Women and Citizen लिखा तो उन्होंने ही लिखा था 1791 में कब लिखा था 1791 में लिखा था अब गूँड़ेट शी अड्रेस उसने किसको दिया डेकलरेशन अफ राइट अफ राइट वोमें एंड शिदीजन उन्होंने दिया था तक कुईन एंड़ेमबर्स अफ दे नेशनल असेंबली इन विच एयर वस शी एक्जिक्यूटेट किस साल में उनको मारा गया तो 1793 अफ कुच लाइट बछूछ पूचिई, को वस में एंड़ेगोज वस ओूपति कि इस उम्लाइबाबर्स तक कूषिया रविंप सेवेस्स है बीने स्वाटी नेड़ेट विजर कूछिट पूलошे, बालएं़ेस्ट अन्हेंज्चर 1.Women were denied rights in this. 2.Women were not given the right to vote. 3.Women did not have political participation. 8.Why Was Olympeire Gauges executed? On 3rd November 1793, the revolutionary tribunal sentenced her to the death and she was executed for seditious behavior and attempting to reinstate the monarchy. Olympe was executed only after a month after Kondor Act had been proscribed and just three days after the Girondin, leaders had been gullotined. 9. Define in detail the difference in the Declaration of Rights of Men and Citizens and Declaration of Rights of Women and Citizens. 1. Women's word and aid rights in this. Women were not given the right to vote. Women did not have the political participation. अब आपका अगला कोश्चिन है, 10. From the passage, जो passage है, आपको उसी क्या लगता है? कि revolution for women in France executed in 18th century. First, women were denied their rights in the Declaration of Men and Civil Rights. While later, women like Olympi Regoges made a strategy for revolution and through clubs and institutes for women's rights and the French Revolution took place in which women's participated, after which women's were also given participation of rights. तो बच्चों, आप इस तरह से assignment worksheet करेंगे. यहाँ पर assignment worksheet खतम होती है. अब हम मिलेंगे अगली assignment worksheets के संग. तब तक के लिए बाई, चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करें. बाई, एवरी में.